फ्रेंड्स, आपका आपके यूट्यूब चैनल में फिर से स्वागत है। आज हम चर्चा करते हैं निर्देशांक ज्यामिति के कुछ ऐसे सवाल जो बोर्ड परीक्षा में अमूमन पूछे जाते हैं। जैसे एक बिंदु कोई दिया होता है आपको, वो दो बिंदु से समान दूरी पर स्थित है, उन बिंदु के उस समान दूरी पर स्थित बिंदु के निर्देशांक ज्ञात करने। जैसे आपका सवाल भी दिया हुआ जैसे कि ये निर्देशांक ज्यामिति में है कि एक्स अक्ष पर वह बिंदु ज्ञात कीजिए जो बिंदु माइनस दो माइनस पाँच और दो माइनस तीन से समान दूरी पर स्थित है। जैसे आपका ये रेखा खींचते हैं, ये आपका ए बिंदु है माइनस दो माइनस पाँच और ये बी बिंदु है, ये आपका दो और माइनस तीन, ठीक है ना दास। ये आपका पी बिंदु है जो एक्स अक्ष पर स्थित है, एक्स अक्ष पर वह बिंदु, यानी एक्स का मान तो एक्स ही होगा, वाई का मान हमेशा जीरो होता है। इसी चीज़ पे आधारित सवाल है। अगर आपने ये बिंदु सही लिख लिया तो सवाल वैसे ही आधा हो जाता है और फिर <clears throat> हमें दूरी सूत्र का उपयोग करना होता है। ये अगर वाई अक्ष का दिया होता वो मैं आगे बताऊंगा, वाई अक्ष वाला भी बताऊंगा। अब इसमें आपके पास देखिए इस बिंदु से समान दूरी पर ये पी ए बराबर पी बी, दोनों समान दूरी पे है, सम समान दूरी पर स्थित है, पी ए बराबर पी बी हो गया। अब हम इसका दोनों पक्षों का वर्ग कर लेते हैं, या इसको हम ये दूरी सूत्र पी ए दूरी सूत्र भी लगा सकते हैं, दोनों पक्ष का वर्ग कर लेते हैं अपन, तो ये हो गया। और अब हम इसको ज्ञात करते हैं दूरी सूत्र जो आपका इस प्रकार से है, हम इसको पी के मैं लिख देता हूँ इसको, जैसे पी अंडर द रूट में होता है x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ठीक है ना दोस्त। ये अपने पास है सूत्र है, लेकिन यहाँ स्क्वायर लग गया, इसका मतलब यहाँ से वर्गमूल हट जाता है। अब हम इसमें देखते हैं पी पहले आया इसलिए इसको एक्स वन मानते हैं, इसको वाई वन मानते हैं, यहाँ पे इसको एक्स टू और इसको वाई टू मानते हैं, ठीक है ना। मैं यहाँ लिखता हूँ पी ए सॉरी पी अपना एक्स टू का मतलब एक्स, ठीक है दोस्तों, माइनस माइनस दो का whole square plus y two and zero minus minus पाँच का होल स्क्वायर बराबर अपने पास ये है एक्स माइनस दो का whole square plus zero minus minus तीन का होल स्क्वायर। ये आपका ये दूरी सूत्र से हमने लिखा। अब मैं माइनस और माइनस गुणा होगा, ये प्लस हो जाएगा, यहाँ कोष्ठ होल स्क्वायर है दोस्तों, और प्लस दो का होल स्क्वायर प्लस ये आपके पास जीरो माइनस माइनस गुणा प्लस के पाँच हो जाएंगे, होल स्क्वायर हो जाएगा। ये आपके पास x माइनस दो का होल स्क्वायर हो जाएगा और ये माइनस माइनस गुणा के प्लस के तीन का होल स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि ये जीरो है। और अपने पास अब हम क्या करते हैं, इसको खोलते हैं। इसमें हमें एक सूत्र देखिए साथियों, इस प्रकार से होता है, ए प्लस माइनस बी का whole square is equal to A square plus minus two A B plus B square. बीज गणित का सूत्र है। अगर ये सूत्र आपको याद है तो हम इस कोष्टक को खोल सकते हैं। इसको मैं आगे खोलता हूँ, देखिए तो अपने पास x प्लस दो यानी कि x का square plus two into two, ये टू है इंटू एक्स है, प्लस बी स्क्वायर यानी चार का स्क्वायर, सॉरी दो का स्क्वायर प्लस प्लस पाँच का स्क्वायर यानी पच्चीस बराबर। इसी प्रकार इधर है अपने पास x square minus two into two into x plus two का स्क्वायर प्लस आपके पास तीन है, तीन का स्क्वायर आपका नौ हो गया। ठीक है दोस्तों, अब अपने पास एक्स स्क्वायर प्लस दो दूनी चार एक्स प्लस चार प्लस पच्चीस बराबर एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस चार प्लस तेरह। अब आपके पास क्या करना है इसको साथियों, जो इनको जोड़ लेते हैं, एक्स स्क्वायर प्लस चार एक्स है ये, ये तो हो गया उनतीस, पच्चीस और चार उनतीस बराबर एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस ये हो गया आपके पास सत्रह, तेरह और चार नौ, सॉरी ये नौ है यहाँ पे, चार पहले नौ लिख दिए, नौ और चार तेरह हो गया आपके पास। अब हम इसको इधर पक्षांतरण करते हैं, एक्स स्क्वायर के पास एक्स स्क्वायर लिख देते हैं, ये माइनस इधर है माइनस का हो गया, प्लस चार एक्स ये है, ये माइनस का इधर है तो प्लस के चार एक्स हो गया, प्लस के उनतीस और माइनस तेरह बराबर जीरो। अब अपने पास देखिए एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कर गया, ये आपके पास आठ एक्स हो गया, और इधर अपने पास चार और चार आठ एक्स प्लस ये उनतीस में से अपने तेरह घटाए सोलह हो गए बराबर जीरो, और आठ एक्स बराबर माइनस के सोलह, एक्स बराबर माइनस सोलह बटा आठ बराबर की माइनस के दो। इस प्रकार x बराबर माइनस दो आ गया और p के निर्देशांक जो है आपके पास दो और माइनस दो और जीरो। ठीक है सर। हाँ तो दोस्तों, हम अपना अगला सवाल है, वाई एक्स पर वह बिंदु ज्ञात कीजिए जो बिंदु माइनस पाँच, माइनस दो और तीन और दो से समान दूरी पर स्थित है। साथ ही इससे पहले हमने एक्स अक्ष वाला किया, मैंने कहा वाई अक्ष वाला भी बताऊंगा, तो ये वाई अक्ष वाला सवाल हम करते हैं। अब इसमें भी वही स्थिति है। देखिए साथियों, जैसे ये आपका ए हो गया, ये बी हो गया, ए के निर्देशांक आपके पास माइनस पाँच, माइनस दो, बी के पास तीन और दो, और ये पी बिंदु यहाँ पे है। यहाँ पर आपका पहले हमने एक्स पढ़ा, अब यहाँ वाई है, इसलिए एक्स का मान तो हमेशा जीरो होगा, वाई का मान वाई होगा। वाई यही मान हमें ज्ञात करना है, समान दूरी पर स्थित है, इसी को हम ज्ञात करते हैं। उसी पहले हमने लिखा वैसे ही ज्ञात करते हैं, पी ए बराबर पी बी। ठीक है दोस्तों, और इसका होल स्क्वायर कर लेते हैं। ठीक है, अब अपने पास देखिए पी ए यानी कि आपका ये X one Y one X two Y two minus पाँच दूसरी सूत्र का लगाना है, बराबर होल स्क्वायर प्लस माइनस दो माइनस वाई का होल स्क्वायर बराबर आपके पास तीन माइनस जीरो का होल स्क्वायर प्लस दो माइनस वाई का होल स्क्वायर। ठीक है दोस्तों, दूरी सूत्र का उपयोग करते हुए ये आपके पास हो गया माइनस पाँच का होल स्क्वायर प्लस ये आपके पास क्या है, इसमें से हम माइनस एक कॉमन ले लेते हैं, घात सम संख्या में होती है तो माइनस एक अगर बाहर लेते हैं तो वो हमेशा प्लस में बनकर बाहर आता है। इसको मैं दो प्लस वाई का होल स्क्वायर लिखता हूँ, इसको तीन का स्क्वायर और दो माइनस वाई का होल स्क्वायर। ठीक है दोस्तों, ये अपने पास इसका स्क्वायर करेंगे तो अपने पास पच्चीस और इसका वर्ग खोलते हैं अपने, मैंने पहले भी बताया सूत्र, उससे हमने इसका दो का वर्ग किया तो चार और दो इंटू दो इंटू वाई प्लस वाई का स्क्वायर बराबर तीन का स्क्वायर नौ प्लस दो का स्क्वायर आपके पास चार प्लस दो इंटू दो इंटू वाई प्लस वाई का स्क्वायर। ठीक है दोस्तों, अब अपने पास हो गया। देखिए आपको इसको जोड़ना है, करना क्या है, जोड़ना है, इसको इसको जोड़ लेना है। ये उनतीस हो गए, पच्चीस चार उनतीस प्लस चार वाई प्लस वाई स्क्वायर बराबर आपके पास नौ चार तेरह, ठीक है, प्लस आपके पास चार वाई प्लस वाई स्क्वायर। ठीक है, इसके बाद हमें क्या करना है दोस्तों, इनको जो बाकी संख्या चार वाई इधर है प्लस वाई स्क्वायर इधर है, इसमें से इन दोनों को इधर पक्षांतरण कर देते हैं। पक्षांतरण करेंगे तो चिन्ह बदल जाएंगे और ये माइनस का है, ये माइनस का था, सॉरी माइनस है यहाँ पे, तो यहाँ पे आपका, तो यहाँ ये भी माइनस का होगा। और <clears throat> अपने पास देखिए ये जो पक्षांतरण किया वाई आ गया माइनस के चार आ गए, प्लस ये माइनस था, इधर आगे प्लस का चार वाई हो गया, बराबर आपके पास इधर तेरह है। ठीक है दोस्तों, तो अब ये इधर अपने पास उनतीस है, उसको मैं उधर पक्षांतरण कर रहा हूँ। ये प्लस का था, उधर जाके माइनस का हो गया। अब वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर तो कट गया, आपके पास इधर बच गया, देखिए ये चार और चार आठ वाई बराबर, अब तेरह में से उनतीस घटाने आपके पास बच जाएंगे माइनस के सोलह, वाई बराबर आपके पास माइनस सोलह बटा आठ, वाई बराबर आपके पास माइनस के दो। इस प्रकार पी के जो निर्देशांक है जीरो, एक्स का मान तो जीरो है क्योंकि वाई वाई एक्स पर स्थित है, और वाई का मान आपके पास क्या आ गया माइनस दो। हाँ तो साथियों अपना जो सवाल है कि यदि बिंदु तीन और के, के और पाँच से बिंदु जीरो और दो की दूरियां बराबर है, बराबर दी हुई यहाँ पे दूरी यहाँ यहाँ बराबर है, तो के का मान हमें ज्ञात करना। वही सवाल जैसे हमने पहले किया एक्स एक्स वाला वाई एक्स वाला, उसमें हमने निर्देशांक ज्ञात करने थे, लेकिन इसमें निर्देशांक दे रखे पी के, और हमें इसमें से सिर्फ ये बिंदु के निर्देशांक हमें ज्ञात करने। वही तरीका आपका समान दूरी पर स्थित है, बराबर दूरी या समान दूरी एक ही बात है। तो पी ए बराबर पी बी लिख दिया और इसका हम दूरी सूत्र लगाते हैं, दोनों का वर्ग कर लेते हैं, अपने पास पी ए है ना दोस्तों। तो हम ये मैं यहाँ लिखता हूँ, देखिए आपका कोष्टक लगाया, अपने पास तीन माइनस जीरो का होल स्क्वायर प्लस के माइनस दो का होल स्क्वायर, ठीक है, बराबर आपके पास के माइनस जीरो का होल स्क्वायर प्लस आपके पास पाँच माइनस दो का होल स्क्वायर। यानी कि इसमें से ये निर्देशांक एक्स टू मान लिया, X one, X two, X one मान लिया, इसको एक्स वन वाई वन मान लिया, उसी प्रकार इधर भी मान लिया। अब हम इसको खोलते हैं, इसका तो तीन का वर्ग हो जाएगा, प्लस इसको खोलते हैं अपन तो अपने पास सूत्र जो है अपने पास के स्क्वायर माइनस है, यहाँ पे माइनस लिख दिया, two into two into K plus two का स्क्वायर, ये आपके पास टू है, ठीक है दोस्त, बराबर आपके पास के का स्क्वायर प्लस पाँच में से दो घटाने तीन का स्क्वायर हो गया, आपके पास इधर नौ हो गया, प्लस के स्क्वायर माइनस दो दूनी चार के प्लस दो दूनी दो का वर्ग चार, ठीक है, बराबर के स्क्वायर प्लस नौ, ठीक है ना साथियों। आपके पास अब क्या करना है, के को इधर पक्षांतरण करेंगे, बाकी संख्या को उधर पक्षांतरण कर देते हैं। के स्क्वायर ये है आपका माइनस चार के ठीक है दोस्तों, बराबर इधर से हमें क्या करना है, इस के को इधर पक्षांतरण करेंगे, माइनस का के स्क्वायर हो जाएगा, बराबर इधर नौ है। अब इधर जो स्थिर संख्याएं हैं नौ उधर ले जाएंगे हम, माइनस के नौ हो जाएंगे, चार उधर जाएंगे, माइनस के चार हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, अब अपने पास क्या करना, देखिए नौ से नौ तो कट गया अपना, के स्क्वायर से के स्क्वायर कट गया, आपके पास क्या हो गया माइनस का चार के बराबर माइनस के चार। ठीक है, माइनस से माइनस भी कट गया आपका, और इधर अपने पास क्या बच गया, के बराबर चार बटा चार, ये चार है इसके नीचे चला जाएगा, तो आपके पास चार में का भाग दिया चार का एक बार, इसमें भी एक बार, तो के का मान आपके पास क्या आ गया एक। ठीक है दोस्तों, हाँ तो दोस्तों अपना सवाल है पी और यदि पी और क्यू के निर्देशांक क्रमशः A cos theta B sine theta और minus A sine theta B cos theta है, तो सिद्ध कीजिए कि O P square plus O Q square बराबर A square plus B square, जहां ओ मूल बिंदु है। देखिए आपका पी बिंदु है, क्यू बिंदु है दे रखा, ओ मूल बिंदु यानी मूल बिंदु के निर्देशांक हमेशा जीरो जीरो होते हैं। हमें ज्ञात करना है ओ पी स्क्वायर, यानी दूरी सूत्र का उपयोग करते हुए, जैसे आपका होता है ओ पी बराबर क्या होता है अंडर दी रूट, जैसे X two minus X one का whole square, Y two minus Y one का होल स्क्वायर, ये दूरी सूत्र लगाते हैं और इसको मैं ओ पी स्क्वायर भी लिख देता हूँ। ये वर्गमूल का चिन्ह हट जाता है और इधर आपके पास हो जाएगा X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर। ठीक है दोस्तों, अब इसमें मैं लिख देता हूँ, जैसे आपका पी है तो मूल बिंदु है आपका, तो आपका इधर हो जाएगा अपने पास एक्स टू क्या है, ये आपका एक्स टू तो जीरो ही है, तो ए और कॉस माइनस जीरो का होल स्क्वायर, ठीक है ना, और plus Y two B sine minus जी का जीरो का होल स्क्वायर, और अपने पास हो गया A square cos square G theta plus B square sine square theta, ये ओ पी का स्क्वायर हो गया। ठीक है दोस्त, अब उसी प्रकार हम ओ क्यू का होल स्क्वायर ज्ञात करते हैं, वो भी इस प्रकार से लिख देते हैं हम। देखिए अपने पास minus A sine theta minus zero का होल स्क्वायर प्लस बी आपके पास कॉस theta minus zero का होल स्क्वायर। अब अपने पास क्या है, जीरो घटाते हैं तो वही मान आता है। अपने पास ये माइनस है, माइनस का घात अगर सम संख्या है वो प्लस में बदल जाता है, तो A square sine square theta plus B square cos square theta, ये आपकी दो हो गई। ठीक है दोस्त, अपने पास अब इसमें अब मेरे को लिखा हुआ देखिए सवाल में O P square O Q square बराबर हमें ये सिद्ध करना है। हम क्या करते हैं, इनको दोनों को जोड़ लेते हैं। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ समीकरण नंबर एक व दो, एक प्लस दो, ठीक है। तो O P square plus O Q square बराबर आपके पास ओ पी क्या है, A cos square, A square cos square theta plus B, आपका ये बी है, B square sine square theta plus Q O Q square है आपका A square sine square theta plus B square cos square theta. ठीक है दोस्तों, अब जहां जिसमें जिसमें ए है उनको एक साथ जोड़ लेते हैं। अब जैसे मैं यहाँ लेता हूँ ये A square A square A square बराबर cos square theta plus A square sine square theta plus B square sine square theta plus B square cos square theta, ये और ये दोनों यहाँ आ गए। अब इन दोनों में क्या अपने पास ए स्क्वायर उभयनिष्ठ है, ए स्क्वायर बाहर ले लिया, अंदर बच गया अपने पास cos square plus sine square theta plus इधर बी स्क्वायर बाहर ले लिया, अंदर बच गया sine square theta plus cos square theta. ठीक है दोस्तों, अब अपने पास एक ही त्रिकोणीय सर्वसमिका होती है त्रिकोणमिति की, उसमें ये होता है cos square theta plus sine square theta बराबर एक होता है। ठीक है दोस्तों, तो अपने पास क्या हो जाएगा, इस ये पूरी समीकरण और ये पूरी समीकरण एक हो जाएगी, इनका मान एक लेकर रख देंगे, इधर ए स्क्वायर हो जाएगा और इधर आपके पास बी स्क्वायर हो जाएगा। आपके पास O P square plus O Q square बराबर ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, यही हमें सिद्ध करना है। हाँ दोस्तों, अपना सवाल है कि एक समबाहु त्रिभुज के ऊपर है, इसके दो शीर्ष दे रखे हैं, ए जीरो जीरो, बी तीन और रूट तीन। तो तीसरा शीर्ष हमें ज्ञात करना है। सबसे पहले हमें ज्ञात होना चाहिए समबाहु त्रिभुज होता है उसकी प्रॉपर्टी, उसके गुण हमें ज्ञात होने चाहिए। उसके गुण इस प्रकार से देखिए साथियों, आपके पास इसकी तीनों भुजाएं होती है वो आपस में ए बी, बी सी और सी ए।
तीनों भुजाएं आपस में क्या होती है, बराबर होती है। इसमें हमें दूरी सूत्र का उपयोग करते हुए इसको हमें ज्ञात करना है। तो मैं पहले ज्ञात करता हूँ, देखिए दोस्तों ए बी, ठीक है, ए बी ज्ञात करेंगे तो अंडर दी रूट अपने पास हो जाएगा। तो अपने पास दूरी सूत्र में एक्स टू यानी तीन माइनस जीरो का होल स्क्वायर रूट तीन माइनस जीरो का होल स्क्वायर बराबर अपने पास हो गया अंडर दी रूट में तीन का स्क्वायर प्लस रूट तीन का होल स्क्वायर। तीन का स्क्वायर आपके पास नौ, रूट तीन का स्क्वायर आपके पास तीन, तो अपने पास बराबर हो गया रूट के नौ तीन बारह हो गया। समीकरण नंबर एक दे दिए इसको, ठीक है दोस्त। अब अपने पास इसी प्रकार बी सी ज्ञात कर लेते हैं या सी ए ज्ञात कर लेते हैं। सी ए ज्ञात करते हैं तो अंडर दी रूट अपने पास देखिए एक्स माइनस जीरो का whole square y minus zero का होल स्क्वायर, ठीक है दोस्तों। अपने पास हो जाएगा under the root x square plus y square, ये आपके पास समीकरण नंबर दो हो गई। अब हम ज्ञात करते हैं बी सी। बी सी ज्ञात करेंगे तो इसमें अपने पास हो जाएगा, देखिए साथियों अपने पास x माइनस तीन का whole square plus y minus root तीन का होल स्क्वायर, ये आपके पास समीकरण नंबर तीन हो गई। अब चूंकि अपने पास क्या है, तीनों समबाहु त्रिभुज है, इसके तीनों भुजाएं क्या होती है आपस में बराबर होती है। हम तीनों समीकरण से हम यहाँ लिखते हैं समीकरण नंबर एक, दो व तीन से मैं तीनों को बराबर लिख लेता हूँ। तो एक नंबर तो अपने पास रूट बारह बराबर root x square plus y square बराबर अंडर दी रूट आपका x माइनस तीन का whole square plus y minus root तीन का होल स्क्वायर, ठीक है दोस्तों। अपने पास ये तीनों समीकरणें बराबर हो गई। अब हम क्या करते हैं, इसको दो दो को एक बार इनको लेते हैं, एक बार इसको इसको लेके बराबर सिद्ध कर देते हैं। अब पहले इन दोनों को लेता हूँ अपने पास और दोनों का वर्ग कर लेते हैं। रूट बारह बराबर under the root x square plus y square, ठीक है दोस्त। दोनों पक्ष का वर्ग करेंगे, दोनों का पक्षों का वर्ग करने पर, ठीक है दोस्त। तो अपने पास वर्ग करेंगे तो इधर अपने पास बारह जाएगा, इधर x square plus y square आ जाएगा, ठीक है ना। एक्स स्क्वायर बराबर सॉरी बारह बराबर x square plus y square. अब हम इसको और इसको लेते हैं, इसको और इसको लेते हैं। अपने पास बारह बराबर under the root x minus तीन का whole square plus y minus root तीन का होल स्क्वायर, इसका भी वर्ग करेंगे तो आपके पास क्या जाएगा, बारह बराबर एक्स माइनस तीन का होल स्क्वायर प्लस अंडर कोष्टक में वाई माइनस रूट तीन का होल स्क्वायर। ठीक है दोस्तों, अब हम इसको इस प्रकार से खोलते हैं, कोष्टक खोलते हैं, बीजे में व्यंजक वाला सूत्र लगाते हैं तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा माइनस छः एक्स हो जाएगा और प्लस आपके पास नौ हो जाएगा, इधर भी अपने पास वाई स्क्वायर हो जाएगा माइनस के दो रूट तीन वाई प्लस रूट तीन का वर्ग करते हैं अपने पास तीन ही आता। सूत्र आपका ये वाला रहेगा, ए प्लस बी का ए प्लस माइनस का होल स्क्वायर बराबर A plus minus A square plus minus two A B plus B square, ये वाला सूत्र इसमें हमें लगाना है। अब इसको आगे देखते हैं तो हाँ तो दोस्तों अपना जी ये सवाल है, इसको हमें इस आगे लिखते हैं बारह बराबर अपने पास x square, x square plus y square, ये वाला आपका वाई स्क्वायर हो गया। इसको हम ये जो लिखा है एक्स एक्स लिख दिया, वाई वाई लिख दिया, माइनस छः एक्स माइनस छः एक्स लिख दिया, माइनस दो रूट तीन वाई रूट तीन वाई लिख दिया, प्लस नौ और तीन बारह, बारह लिख दिया। अब अपने पास देखिए साथियों ये क्या है, x square plus y square बराबर अपने पास यहाँ बारह है, तो मैं यहाँ पे बारह बराबर बारह माइनस छः एक्स माइनस दो रूट तीन वाई प्लस बारह। हाँ तो दोस्तों ये अपने पास मैंने क्या किया, ये माइनस छः माइनस छः माइनस दो तीन दो रूट तीन वाई बराबर बारह, ये बारह है और ये बारह और ये बारह मैंने पक्षांतरण कर दिए, उधर जाके माइनस में हो गए, तो ये बारह से बारह से कट गए। अपने पास इधर माइनस मैंने एक बार ले लिया, अपने पास छः प्लस दो रूट तीन वाई बराबर के माइनस के बारह हो गए, माइनस से माइनस कट गया। अब हम क्या करते हैं, इसमें भाग दे देते हैं, छः का भाग दे सकते हैं अपन, चाहे तो छः का भाग दिया तो अपने पास छः एक्स प्लस दो रूट तीन वाई बराबर बारह, इसमें इसमें और इसमें, तो हम छः का भाग भी दे सकते हैं या इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं तीन बराबर बारह माइनस छः एक्स, ठीक है, वाई बराबर अपने पास हो गया बारह बटा दो रूट तीन माइनस छः बटा दो रूट तीन, ठीक है ना, वाई बराबर वाई का मान अपने पास ये आ गया। अब देखिए साथी जो कट रहा है उसे काट लीजिए, ये छः हो गया और ये तीन हो गया। अब अपने पास यहाँ पर जो x है ये x लिख दिया। अब अपने पास y बराबर हो गया, देखिए यहाँ तो अपने पास बचा छः बटा रूट तीन, छः बटा रूट तीन, फिर माइनस है आपके पास तीन बटा रूट तीन, तीन बटा रूट तीन एक्स है आपका। ठीक है दोस्तों, अब हमें क्या करना है, रूट में नीचे जो वर्ग रूट तीन है उसको हटाना है। उसके लिए हम इसका परिमेयीकरण करते हैं, रूट तीन से ऊपर और नीचे गुणा कर देते हैं। ठीक है दोस्तों, इसको हमने गुणा किया तो अपने पास ये तो हो गया छः रूट तीन और रूट तीन रूट तीन गुणा हो गया तीन माइनस ये हो गया अपने पास तीन रूट तीन और रूट तीन रूट तीन गुणा हो गया तीन हो गया। ठीक है दोस्त, अब इसको कट गया, ये ये हो गया दो, तीन से तीन कट गया, अपने पास हो गया दो रूट तीन माइनस रूट तीन एक्स। ये मान जो है हम दूसरी समीकरण के अंदर रखेंगे। तो अपना जो ये मान आया हम इस समीकरण में रख देते हैं x square plus y square बराबर बारह में एक्स नहीं है, वाई का मान मैंने यहाँ रख दिया, ये होल स्क्वायर है, मैं इसको वापस खोलता हूँ, एक्स स्क्वायर प्लस अपने पास टू रूट थ्री का whole square minus two into a and दो रूट तीन इंटू बी रूट तीन एक्स प्लस आपके पास ये जो है रूट तीन एक्स का होल स्क्वायर बराबर आपके पास बारह। ठीक है दोस्त, बराबर एक्स स्क्वायर प्लस इसका वर्ग करते हैं, दो का वर्ग तो गया आपके पास चार, रूट तीन का वर्ग होता है तीन, दो, इसको मैं खोल के लिख देता हूँ, दो इंटू दो इंटू रूट तीन इंटू रूट तीन माइनस इनको गुणा करते हैं हम, दो दूनी चार और रूट तीन रूट तीन गुणा हो गया अपने पास क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा, तो अपने पास हो गया बारह एक्स और ये हो गया अपने पास तीन एक्स स्क्वायर बराबर बारह और ये हो गया अपने पास एक्स स्क्वायर प्लस <coughs> चार, चार थ्री बारह एक्स, यहाँ एक्स है अपना, एक्स हो जाएगा, <coughs> सॉरी एक्स नहीं है अपने पास बारह हो गया, ये बारह माइनस बारह एक्स प्लस तीन एक्स स्क्वायर बराबर बारह। ठीक है दोस्तों, हाँ दोस्तों ये जो समीकरण बनी इसे हम एक्स स्क्वायर तीन एक्स स्क्वायर चार एक्स स्क्वायर लिख दिया, आपके पास माइनस बारह एक्स माइनस बारह एक्स लिख दिया, प्लस बारह है बारह लिखा, इधर जो बारह है उसको हम पक्षांतरण करके इधर लाए तो माइनस बारह हो गए बराबर जीरो हो गया। अब अपने पास ये बच गया चार एक्स स्क्वायर माइनस के बारह एक्स, ये जो आपका कट गया, इससे कट गया, बराबर जीरो बच गया। अब इसमें से मैं क्या करता हूँ, चार एक्स बाहर ले लेता हूँ, अंदर बच गया एक्स माइनस तीन का कोष्टक में। आप इसका, इसका मतलब होता है दोनों का गुणा जीरो है, यानी कि या तो चार एक्स बराबर जीरो ये इम्प्लाई करेगा एक्स बराबर जीरो, या फिर एक्स माइनस तीन बराबर जीरो ये इम्प्लाई करेगा एक्स बराबर तीन। ठीक है दोस्तों, हाँ दोस्तों, x का मान अपने पास तीन आ गया। अब हम क्या करते हैं, इस x के मान को इस समीकरण में रखते हैं जो हमने पहले देखी थी। तो अपने पास हो जाएगा two root three minus three root three. ठीक है दोस्त, क्यों ये x का मान तीन है तो तीन यहाँ लिख दिया। अब ये अब दो में से माइनस तीन घटाना है तो अपने पास क्या आएगा, माइनस का रूट तीन आएगा। इस प्रकार अपने पास जो बिंदु है उस बिंदु, जिस P बिंदु अपने तीसरा जो शीर्ष है अपने पास C, उसके निर्देशांक जो आपका x का मान दिया गया तीन और y का निर्देशांक आपके पास आ गया माइनस रूट तीन। ठीक है दोस्तों, अगर आपको हमारा चैनल अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक एंड शेयर करें, कमेंट्स करें। जय हिंद, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।